नमस्कार दोस्त, मैं नाम रुपेश और आप देख रहे हैं general public seva. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे bihar diesel anudan के बारे में। अभी जो दोस्तों इसका अप्लाई जो वो स्टार्ट है और अप्लाई करने में कुछ भाइयों को प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। प्रॉब्लम किस प्रकार से आ रहा है, आ, उन लोगों का कहना है कि हमारे पास तीन चार डीजल का रसीद है, तीन चार ज़मीन का भी रसीद है, बट जब ऑनलाइन करते हैं तो वहाँ पे डिटेल्स जो है ओनली फॉर हम एक का ही फिल कर पा रहे हैं, तो क्या हमें जो है सारा का सारा पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर हमारे पास एक से ज़्यादा ज़मीन का रसीद है और एक से ज़्यादा डीजल का रसीद है तो हम उनका डिटेल्स जो है वो किस प्रकार से फिल करेंगे ताकि हमें पूरा पैसा मिल जाए, ठीक है। तो इस वीडियो आप लोग कंप्लीट जानकारी दोस्तों देने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप कहीं पे मत कीजिएगा, वीडियो को आधा मत देखिएगा, हो सके तो देखिए वीडियो को लास्ट तक, मतलब आप लोग जब तक देखोगे नहीं आपको मतलब वीडियो देखने का कोई मज़ा नहीं आएगा, कोई मतलब समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, इसमें जो है अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आवेदन करें पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से सबसे पहले दोस्तों हमें रजिस्ट्रेशन नंबर निकालना पड़ेगा क्योंकि हमें रजिस्ट्रेशन नंबर पता नहीं है, ठीक है। तो आप लोग भी देख लीजिएगा किस प्रकार से आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर जो है आप खो गया होगा तो किस प्रकार से निकालोगे। यहाँ पे हमने आया पावती प्रिंट पे क्लिक किया है, उसके बाद इस प्रकार से ऑप्शन आ गया। यहाँ पे जो है हम यहाँ पे मोबाइल नंबर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। हमारे फ़ोन पे जो एक ओटीपी आ जाएगा। अब हमारे रजिस्टर्ड नंबर पे ओटीपी आ चुका है। ओटीपी डाल करके हम यहाँ पे वैलिडेट एंड लॉगिन पे क्लिक करेंगे। यहाँ इस प्रकार से लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पे चेक रजिस्ट्रेशन स्टेटस पे क्लिक करेंगे या फिर प्रिंट वाले पे भी क्लिक करके हम इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। फिलहाल जो इस प्रकार से हम निकाल लिए हैं, ऊपर में मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर शो हो गया, इसको यहाँ से उठा लेते हैं, कॉपी करते हैं। देन यहाँ पे आपको डीजल अनुदान एक ही ऑप्शन आ रहा है, सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे ओके आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग को बताया जा रहा है फाइल के बारे में, यानी कि अगर आप डीजल का रसीद जो वो अपलोड करोगे तो उनका केबी जो है वो दो सौ होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए। जमीन का रसीद भी अगर आप डालोगे इसमें तो आप लोग को दो सौ केबी होना चाहिए, ठीक है, और जेपीजी होना चाहिए, ठीक है। लेकिन आप मतलब एक प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जेपीजी मांगा जा रहा है, भाई चार पाँच रसीद है तो ठीक है, वो जेपीजी फॉर्मेट में आएगा ही नहीं, ठीक है, एक ही आएगा और दो सौ केबी का आएगा। केबी का छोड़िए, एमबी मतलब चार पाँच भी अगर पीडीएफ यहाँ पे रहता तो चार पाँच भी डाल करके केबी जो दो सौ वो किसी न किसी तरीका से बन जाता, लेकिन जेपीजी में चार पाँच एक बार में मतलब आना असंभव है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है, इसके बारे में बताएंगे। तो यहाँ पे क्लोज पे क्लिक करते हैं, देन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद सर्च पे हम क्लिक करते हैं तो हमारा डिटेल्स जो है कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जिसको हमने यहाँ पे ब्लर कर दिया है। और उसके बाद यहाँ पे हम नीचे करते हैं, नीचे करने के बाद यहाँ पे डिटेल्स को फिल करना पड़ता है। यहाँ पे जो है आप लोग डाल दीजिएगा खरीफ, ठीक है। खरीफ डालने के बाद यहाँ पे फसल का नाम जो है आप लोग को डालना पड़ेगा। तो फसल का नाम में जो है आप लोग धान डालिएगा, ठीक है, धान डालिएगा। और नीचे में करने के बाद जो है आपको यहाँ पे एक ही ऑप्शन आएगा, तो एक यहाँ पे डाल दोगे आप, ठीक है। एक डाल देने के बाद यहाँ पे किसान का प्रकार जो है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, स्वयं बटेदार या स्वयं स्वयं प्लस बटेदार, ठीक है। तो इसको आप समझते होंगे भली बात ही कि जिसके नाम से जमीन होता है वो स्वयं खुद का मालिक होता है, और जो बटेदार करते हैं उसको बटेदार कहते हैं, और जो स्वयं बटेदार मतलब जो जमींदार भी है और उसने खेत को किसी को दे दिया, ठीक है, तो वो उससे दोनों का फायदा हो रहा है, मतलब जिसका खेत है वो भी उससे मजा ले रहा है और जिसको दिया है वो भी मजा ले रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से हो जाता है स्वयं प्लस बटेदार। तो आप लोग केस में जो होगा वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, कुल जमीन यहाँ पे डाल दीजिएगा। कुल जमीन दोस्तों यहाँ पे आप 900 डिसमिल तक ही डाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे 9 एकड़ तक होगा, तो यहाँ पे हम डाल देते हैं, कुछ भी डाल देते हैं, 500 डाल देते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसको यहाँ पे खाता खसरा रकबा डाल दीजिएगा। एग्जाम्पल हम आपको कर करके ही दिखाते चलते हैं, खासा मतलब इस खाता नंबर यहाँ पे हम डाल दिए हैं, ठीक है, कुछ भी डाल रहे हैं, ठीक है। मतलब ये ओरिजिनल डाटा, डाटा नहीं है दोस्तों, हम एक मतलब ऐसे ही आपको दिखा रहे हैं, कोई ओरिजिनल डाटा नहीं डाल करके, ठीक है, ऐसे अपने मन से कुछ भी कुछ से कुछ डाल दिए हैं। तो आप लोग को लेकिन रसीद पे जो होगा वो डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे अपना खाता नंबर, खसरा नंबर, थाना नंबर आपके रसीद पे होगा। जो जमीन आप यहाँ पे डालोगे, मतलब जितना भी जितना पे आपको अनुदान लेना है, जितना आपको डालना है वो आप यहाँ पे डाल दोगे। अगल बगल वाला का नाम डाल दोगे, हम यहाँ पे लिख देते हैं राम एक एक श्याम, ठीक है, इस प्रकार से लिख देते हैं। अब इसमें जो क्या हो रहा है कि हमें एक से ज़्यादा है, तो इस प्रकार से आप लोग को पता होगा कि एड न्यूरो पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा डिटेल्स जो वो दोबारा ओपन हो जाएगा फिल करने के लिए, ठीक है, ये सब आप जानते होंगे, तो इसको फिल कर लीजिएगा। यहाँ पे जो है आप लोग को डीजल का जो है वो लीटर में डाला, मतलब कितना लीटर आपने डीजल परचेज किया हो, ठीक है। तो देखिए अगर आपके पास 4-5 रसीद है, सपोज मानिए यहाँ पे मेरे पास है, ठीक है, अभी हमने खुद अभी अप्लाई किया हुआ है 10-15 मिनट पहले, लेकिन वीडियो रिकॉर्ड उसका लाइव नहीं कर पाए, इसके लिए सॉरी दोस्तों। यहाँ पे जो अभी हमने जस्ट इसका किया हुआ है, तो इस प्रकार से जो मुझे पास मेरे पास जो है वो चार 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 रसीद है, ठीक है। यहाँ पे एक नौ सौ रुपये का है, एक नौ सौ का है, ठीक है, और यहाँ पे दोबारा एक चार सौ अस्सी का है और एक उन्नीस सौ रुपये का, ठीक है। तो चार चार है, मतलब आप देख सकते हो इसको जो है हमने स्कैन किस प्रकार से किया, चारों को चारों जो है वो एक बार में ही इसको कर लिया है, ठीक है। और इसका साइज जो है, जैसे कि आपको हम दिखा दें कि इसका साइज आप देख सकते हो कि मतलब छियानवे से मतलब हंड्रेड के भी, भी नहीं गया, ठीक है। चार चार रसीद हमने एक बार में अपलोड किया। डिटेल्स आपको चार का फिल किस प्रकार से करना है, कंफ्यूजिंग होगा थोड़ा पे। यहाँ पे जो आप लोग को टोटल चारों का चारों जोड़ लीजिएगा, कितना आपने परचेज किया वो आपको यहाँ पे डालना है। एंड यहाँ पे जो आप लोग क्या चीज डालोगे, जो मतलब टोटल आप जोड़ लोगे कितना आपको पेमेंट हो रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे रसीद है जो 1900 है, मतलब 900 है, 900 है, 400 है, 1900, चारों को हमने जोड़ लिया। चारों को जोड़ करके जो भी आ रहा है हम यहाँ पे टोटल का टोटल इसमें फिल कर देंगे। रसीद संख्या में हम क्या डालेंगे इसमें देख लेंगे, एक 900 का है, एक 900 का है, एक, एक 480 का और दो मतलब चौथा नंबर में जो है वो उन्नीस सौ रुपये का, सबसे ज़्यादा वाला उन्नीस सौ का, ठीक है। तो डीजल का मतलब यहाँ पे रसीद नंबर जो डालेंगे वो हम डालेंगे उन्नीस सौ वाला, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक ही नंबर लेगा, ठीक है। आप लोग समझते मतलब थोड़ा सा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, सब कुछ हम आपको समझा समझा देंगे, ठीक है। एक नंबर यहाँ पे डालिएगा, जो सबसे बड़ा होगा उसी को यहाँ पे डालिएगा, ठीक है। और उसी का डेट भी आपको इसी में डालना है, मतलब उस इसमें जो है आप लोग का वही रसीद का डेट जो डालना है जिसका आप यहाँ पे रसीद नंबर डालोगे, जो, जो सबसे बड़ा रसीद होगा। यहाँ पे पेट्रोल पंप का नाम जो है आप उसका भी लिख सकते हो, जिसका यहाँ पे रसीद संख्या, जिसका डिटेल्स फिल किया हो, ठीक है। जरूरी नहीं कि दस पंद्रह रसीद है तो दस पंद्रह का नाम लिखेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, आप एक का डाल दोगे कोई दिक्कत नहीं है। प्रखंड का नाम आपको यहाँ पे डाल देना है, गेट ओटीपी पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको क्या करना है, इसको कुछ से कुछ डाल करके आगे आपको हम प्रोसेस फिर से दिखाते हैं। यहाँ पे पेट्रोल पंप का नाम जो है कुछ से कुछ लिख देते हैं, पाकिस्तानी लिख देंगे। और उसके बाद जो है यहाँ पे प्रखंड का नाम हम कुछ से कुछ प्रखंड का नाम लिख देते हैं, ठीक है। फॉर्म जो आपको मतलब ओरिजिनल सबमिट नहीं करेंगे, केवल आपको डेमो दिखा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हम गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे पता चला दोस्तों ओटीपी जो फोन पे भेज दिया और सफलतापूर्वक जो ओटीपी आ भी गया है, ओटीपी डाल दिया यहाँ पे, ठीक है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे वेरीफाई एंड अप्लाई पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम आगे नहीं करेंगे, आप केवल आपको बताएंगे। यहाँ पे देख लीजिएगा, इसमें जो है डीजल का रसीद दोस्तों अपलोड कीजिएगा, वो उस पर डेट देख लीजिएगा बाईस सात दो हज़ार तेईस से तीस दस दो हज़ार तेईस तक के बीच का रहना चाहिए, ठीक है। मतलब बाईस तारीख से बाद का डीजल रसीद होना चाहिए, जिसपे जो आप लोग को डिजिटल रसीद होना चाहिए, फिजिकल रसीद नहीं होना चाहिए, ठीक है। मशीन से निकाला हुआ रहना चाहिए, ठीक है। और उस पर किसान का हस्ताक्षर जो वो अनिवार्य है। हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में किसान का रजिस्ट्रेशन नंबर इस पर टाइप मतलब लिखवा दिया किसान से, किसान पंजीकरण संख्या इस पर लिख दिया है, जबकि उसको नहीं लिखना चाहिए, बट लिख दे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन किसान रजिस्ट्रेशन नंबर इस पर है और उस पर जो है यहाँ पे उसका साइन भी है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको सेल्फ अटेस्टेड करवा लेना है किसान से, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग चूज फाइल करोगे, चारों को एक बार में अपलोड कर दोगे, पाँच होगा तो पाँच कर लीजिएगा, छः होगा तो छः कर लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से जो है आप लोग यहाँ पे अपलोड कर देना है। डीजल का रसीद का खेल खत्म हो गया, इसको समझ गए कि मतलब किस प्रकार से हमें करना है। यहाँ पे जमीन का रसीद अगर मान लिया जाए, जब आप यहाँ पे जमीन का डिटेल्स जो वो फिल किए हुए थे, इसमें जो है अलग अलग खाता खसरा है, मतलब चार पांच रसीद लगा करके आप किए थे, तो आप जो रसीद यहाँ पे एक ही अपलोड कर सकते हैं और आपको करना भी होगा एक ही रसीद, ठीक है। एक रसीद जो सबसे बड़ा होगा, जो जैसे आपको बताएं डीजल में फिल करने के लिए, वैसे ही सबसे बड़ा जो रसीद होगा उसको इस पर फिल कर दीजिएगा। और उसके बाद अप्लाई कर देने के बाद जो है सब कुछ आपको लगा देना है। और आपको किसान कोऑर्डिनेटर के पास जब आप दोगे फॉर्म को, तो आपको सब टोटल का टोटल रसीद जो है उसको दे देना है, ठीक है। जो आप लोग को टोटल का टोटल जो रसीद दे देना है, देखिए इसका जब फॉर्म आप दोगे तो जो किसान कोऑर्डिनेटर होता है उनके हाथ में होता है कि आपको पैसा दे या फिर ना दे, ठीक है। वो उनको दे दोगे, वो जब वेरीफाई आपको कर देगा, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट आपका पेमेंट जो कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। तो यही एक प्रोसेस है, क्योंकि यहाँ पे पीडीएफ आप अपलोड नहीं कर सकते हो, चार पाँच रसीद है तो उसको यहाँ पे अपलोड करने का कोई तरीका नहीं है। अगर जेपीजी में करोगे तो उससे बढ़िया है कि सीधा सीधे एक ब्लैंक पेपर पे लिख दो मेरे पास रसीद नहीं है, हम ऐसे डाल रहे हैं, तो उसका मतलब यही हो जाता है, क्योंकि भाई वो दिखेगा ही नहीं, ठीक है। अगर एक ए फोर साइज पे पाँच छः रसीद को लगाओगे जेपीजी में करके, फिर उसको एडिट फेडिट कर कर डालेंगे तो दिखेगा ही नहीं, कुछ नहीं दिखेगा, क्योंकि हंड्रेड के भी बनाओगे वैसे भी नहीं दिखेगा, ठीक है। बड़ा पे दिखता नहीं है सही सही, तो छोटा पे क्या दिखेगा, हंड्रेड से मतलब सौ से दो सौ के बी का फॉर्मेट रहेगा तो। तो एक ही रसीद आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो और आप लोग को एक ही करना है, जो सबसे बड़ा आप लोग का रसीद होगा उसको आप अपलोड कर दोगे और डायरेक्ट जो है फिजिकल तरीका से मतलब हार्ड कॉपी जो है किसान कोऑर्डिनेटर को लगा करके दे दोगे, सब रसीद उसमें लगा करके आप दोगे, डीजल का भी जमीन का भी। साथ में आपको बैंक आधार पासबुक जो होता है किसान रजिस्ट्रेशन और ये इसका फॉर्म जो है, जो फॉर्म आप ऑनलाइन करोगे तो आप लोग किस प्रकार से निकलेगा थोड़ा सा दिखा देते हैं। यहाँ पे अभी हमने इसको जो है अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। जब आपका फॉर्म निकलेगा प्रिंट आउट तो इस प्रकार से जो आप लोग को प्रिंट आउट निकलेगा, ठीक है। तो इसको जो है प्रिंट आउट आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे हम दिखा देते हैं आपको, या आपको बोले कि अभी तुरंत अप्लाई किए थे तो यहाँ पे डेट देख सकते हो, ठीक है।
तीस सात दो हज़ार तेईस ग्यारह बज के तैंतीस मिनट उनचालीस सेकंड पे इसको जो फॉर्म को हम सबमिट किए हुए हैं, ठीक है। इसका भी वही प्रोसेस था, चार पाँच रसीद था डीजल का, मतलब चार रसीद था और ज़मीन का भी तीन रसीद था। तो आप समझ चुके हैं कि किस प्रकार से इसमें जो है अप्लाई आपको करना है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें किसी प्रकार कोई और समस्या नहीं है, आप लोगों को ऐसा और कोई समस्या आए तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, जहां तक हो पाएगा हम आप लोग का हेल्प कर देंगे। आशा करते हैं दोस्तों ये जानकारी आप लोग को अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्त मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।